रविजनेसमें बहुत उचाई तक जाने के बाद दिवालिया के खजार पर क्यूँ चले आते हैं? ऐसे इस्तिती को समझने के लिए अवश्यक है। इसमें बास्तु बहुत ही महत्पुर्न अपना भूमिका एदा करता है। जैसे आप यह समझे कि अगर बास्तु के दोश आपके घर में बैपार में आफिश में सभी जगा को देखना अवश्यक हरता है। यहां पर है तो निश्चित रूप से आप लाग कोशिस कर ले आपका व्यपार घाते में चगा जाता है। हम इसी मुद्दे पर विश्रेशन करने जा रहे हैं। सबसे पहली बात समझें कि बास्तु बख्यान अर्थात करते हैं कि बायदिक बास्तु और आध्युनिक बास्तु दोनों को समाहित करें गर हम देखते हैं, बास्तु के कुछ ऐसे दोस हैं। हम आज हम सुल्डर में 2 tudo zone की बात करेंगे। और यह दो जोन पूरा जिम्यदार है किसी भी बिजनेस को डुवाने के लिए तीवालिया करने के लिए और बिजनेसमेन जो है अपने आप घाटे में छला जाता है। जोन क्या है इस चीज़ को समझना है। देखें पूरे इसले जोन में यह लिए करिया है कि सभी कि देवता अपने अंस्वार टो है सो रिजलीट देते हैं क्याँ यह इनरडित जो है सब च्पर शख जो हुआ ज्योह अपनी पूरी तरह से जो है क्ष्ण है सो परिणाम देता ह हम देखते हैं अब इसमें कि 306 डिग्री में जो ये सारे सोल्य जोन आ रहे हैं उसमें मुख जोन जो है अगर आपके घर में ऑफिस में फैक्टरी में कहीं भी अगर ये दोस है तो निश्चित रूप से आप समझे कि आपका व्यापार निश्चित रूप से घाटे में चला कि एक दिन ऐसा आता है कि आप दिवालिया घोसित हो जाते हैं ये जोन है क्या कौन से ऐसे डोस्व उत्पन होते हैं जो ये सारे प्रोबलम को क्रेट कर देता है अब हम उसी का भिस्लेशन कर रहे है देखिए जो शेंटर साउथ है और नैरिक्त कौन है उसके बीच में एक ऐपको 190 डिभरी के बाद शुरू होता है और यह जो है यह जो है 215 डिगरी तक चला जाता है तो अर्थात ये जो छेत्र 22 डिगरी का है बहुत ही परिनाम देने में इस प्रकार के परिनाम देने में काफी एहिम्यत रखता है इस जोन को काते हैं SSW का छेत्र अर्थात ये जो छेत्र है दक्षिन दक्षिन पस्चिन का कोना पस्चिन का छेत्र है इसको हम काते हैं जो सोले जोन है उसमें इनर्जी के अधार से काते हैं ये डिश्पोजल का जोन है डिश्पोजल का छेत्र है डिश्पोजल का मतलब डिश इस्तिति में हम क्या रख लेते हैं जिसका इतना वरक्क्रम्याजा हमें भोगना पड़ता है इस चीज को संजे अगर आप पहले आप जहां पर निवास करते हैं उस चीज को लें अगर आपका बेट ढूंद ऐसे छेत्र में अर्थात जो घर का मुख्या है या बिजनेस का माल अगर बेट conhe इथा निश्चित लोप से इतने गहतक परिणाम यह देता है इसमें कोई दो oni est ten yu अगर मांगे कि आप पूरा आपका बना हुआ नेक्तकों में लेकिन आप जहां सो रहे हैं, आपका सिर्ज जो है, सो इस छेत्र में आ रहा है, तो भी ये परिनाम देखा, तो इससे ये चीज को बचना आवश्यक है, इसका परिनाम इसके साथ उपाय को समझते ज़ए, क्या आप अपने बेग्डूम के जो विष्तर है, आपके सोने का को ततकाल आप चेंज कर दें, दूसरा कोई इसका बास्तू से टीटमेंट नहीं है, जब तक घर का मोख्या उस अस्थान पर सोएगा, तो निष्टी तुरूपसरी वेरिजट आते रहेगा, अब दूसरे पोइंट पर आते हैं, कि यह जो जो जोन है, ऐसे डावलू का, इस और डिस्पोजल के अर्थ ही होता है, काल ही होता है, काम ही होता है, कि सब को डिस्पोज कर देना, तो जब भी आप इस छेत्रे में अपने डॉकमेंट्स के रखते हैं, इंपोर्टेंट डॉकमेंट्स चाहे हो फैक्टरी का हो, वैपार का हो, विजनेस का हो, घर का हो, जो इंपोर्टेंट डोकुमेंट्स अगर भूल बस अगर यहां रख रहे हैं तो तत्कार इसका टीटिमेंट है कि वहां से हटार करके दूसरे जगह पर रखेंगें तीसरी बात है कि अगर यहां पर आपने अपने लोकर को रख रिया है अर्थात यह समझे कि जो भी नगदी पैसा कोड़ी या जेवर जैज जो भी है आप इस जगह पर रख रहे हैं तो कितनों बरे बिजनेस में आप अगर हैं आपके अच्छी चल रही है सारे चीज फैक्ट तो यह सारे तीन चीज को जो हम बता रहे हैं तीन चार चीज कि ना तो यहां पर सोना नहीं कोई इंपोर्टेंट डपोमेंट्स रखना नहीं या तो आप जो है सु यहां किसी प्रकार रुप्या पैसा रखना अब देखिए कुछ बास्तू सास्त्री इस पर बहुत जो है आज़का वर्प करते हैं लेकिन उनकी जानतारी उतिनी जो है सु इस चेतr पर डवलॉप नहीं रहता है तो क्या करते हैं की नयरत कोन में आपको बेठा देते हैं घर का आदमी जो मुखिया है आपके आपिस Мें या बिजिनेस के चेत्र में भई नयरेत कोन में आप तो यह निश्चित रूप से अगर वहां कोई मुखिया रह करके अपना टोटल बैपार का निवने लेता है, बिजनेस करता है, तो आपको यह खम्याजा तो भोगना ही परेका, तो इसका सीधा सा उपा है, कि आप अपने सिटिंग एरिया को तथकाल चेंज कर दें, जो आपक इस चीज को तो यह बारे कि आपके बिजनेस में यह इस्सिति उत्पन नहीं हो, तो यह खेत्र से आपको यह सारे चीज को बचना परेगा, साभधान दाना परेगा, अब यह चीज हो गया, अब हम आते हैं कि दूसरा, दूसरे चेत्र का बात करते हैं, जिसको करते हैं इस् मेरी सेरकशा ऋताना पर हो आजा तो ऐधा व कि अन्टने चीजन को पंतना है निसे मन्तन और आयों घैख समुद्र गोकणके तक या फिर इसन निकला गता दोक्तर कहा मन्तन करें के बारे करने करके एंवेक्त आमरित समान की है जो है अगर मन्थन आपका ब्लॉक हो गया, आप किसी चीज पर बहुत जादे डिसकस नहीं करते हैं, अपने दिमाग को नहीं दोराते हैं, तो बिजनेस आपका कैसे चलेगा, अर्था दिमाग जितना एकसर साइज करेगा, वो उतना आपका बिजनेस ग्रोथ करेगा, तो ये मन्थ मन्थन के छेतर में अगर वास्तु दो सुथपन हो जाता है, तो ये मन्थन बंद हो जाता है, क्योंकि ये मन्थन ये जो छेतर आता है, डिगरी के हिसाब से समझें, एक सो एक डिगरी से लेकर के, एक सो तेविस डिगरी तक जो है, तो ये जो डिगरी के अधार से ये छेत है आप का चेत्र है आप कैसे बिजनेस ड tip लप हो गए उस पर जो आप चिंतन करते हैं वह आप डिसपोजल हो जाएगा आपका यह नहीं करेगा तो जब वर्क नहीं करेगा तो शेया करेगा सम्ह statistically नहीं तिए इसलिए बिजनेस गहाटे में चलना शरू हो जाता है लोग इस पर छिंतन नहीं कर पाते jumps passport कर नहीं कर पाते हैं तो बशिनेस का जो इस्ट इसट सउट का चेटरे में इसमें टॉलेट बना सकते हैं साटिक टेंक बना सकते हैं बिल्कुल सरासर गलत है ये जोन sp doctors ये नॉर्मर मल्का फैसे नहीं है अधर वद्टु ये बताता है कि ये जोन जितना बेहिस्टीत रहा आपका चिन्तन उतना तेजी चलेगा आप उतनी ग्रोथ में जाएंगे तो यह चीज को देखना आवसके यहां पर ना तो टॉलेट हो सकता है ना सेप्टिक टेंक हो सकता है अगर टॉलेट है तो आप क्या करेंगे यहां पर लाल जो यह चार इंच का जो है सो एक हरे रंग का टेप का पट्टी लगा दे यह चार आप कर दे तो यह आपको रिडर्ट जो परिनाम गल्ट दे रहा था वो आपको कुछ हत्तंदया देने लगे लगे गा दूसरी बात है कि अगर यह यहां अर्ठ के छेत्र को ले आते हैं आज यहां पढिशिविता तो पीला कलर है इसstesud겠 अगर यहां पीला कलर कर द पीला करण नहीं हो, यह चीज को ध्याम रखना है, यहां का परदा, यहां का जो भी आप टेबुल क्लॉथ हित्या भी पीला नहों, यह बेक ग्राउंड आप पीला ले लेते हैं, वो नहों, यह सारे चीज आपको रखना पड़ेगा, देखी, अगर यहां पर आपने इस्टो सारे चीज को यहां नहीं होना चाहिए, देखी, यह मन्थन का छेत्र है, अर्था यहां पर आपका चिंतन जितना अधिकी बिजनेस में चलेगा, उतना आप ग्रोथ करेंगे, तो अगर यह चीज डॉक हो जाता है, तो आपका बिजनेस भाटे में चले लगेगा, तो ऐसे इस्तिति में आप यहां करें तो क्या करें, यहां पर एक माय शुदा का मन्थन करते हुए चित्र, जो माका निकालते हुए चित्र, अगर यहां आप लगा देते हैं, तो अच्छा रिजल्ट यह देगा, निश्चीत रूप से, या किसी इस्त्री बर्ग से, आप यहां एक मतनी रख देते हैं, तो आप इसका अच्छा रिजल्ट देगा, तो यह सारे चीज जो है, अच्छे परिनाम के लिए है, इस जोन को एक्टिवेट करना जरूरी है, और जब यह एक्टिवेट होगा, तो आपका मन्थन चलेगा, आपका मस्तिज चलेगा, चिंतन कल चलेगा तो आप बिजनेस में ग्रोट करने लगेती है, तो यह सारे चीज जो है, यह दोस्त के कारण, आप बिजनेस आपका डूबने लगता है, आप दिवालिया के कागार पर पहुंझाते हैं, आपको पता नहीं और इसका घातक परिनाम आपको मिलने लगता है, खीक है, नमस्का बिजनेस घाटे में नहीं जाया आपको यह आपको जो है सो टीटमेंट करवाना ही परेगा किसी बास्तू सास्त्री के दौरा आपको अगर लगता है तो आप कॉमेंट परा कर पूछेंगे तो मैं दिलका आप बिल्कुल आपको इसका जो है सो सही सही उपाय बताएगे अब केवल घर के बास्तू से भी सही नहीं होगा चुकि आप मुकिया है घर में रहते हैं समय बिताते हैं वो भी बास्तू आपको इफेक्ट करेगा आप फैक्टिम रहते हैं वह भी आपको बास्तू इफेक्ट करेगा आप बिजनेस ओफिस में रहते हैं पार्पेट ओफिस में भी आपको एफेक्ट करेगा आप जो है जहां बैपार करने जाते हैं तो अगर आपके पास नौलेज हो जाया तो इस मुख करके आप ना बैठे तो आपको यह रिजाइट जो सही है वो मिलने लगीगा तहीं यह सारी टिटमेंट है साथ धानिया हैं जिसको आप जीवन में अपना करके काफी लाव ले सकते हैं धन्यवाद पिर मिलते अगले विडियों नमस्टे